gum hain kisi ke pyar me, दिल सुबह शाम, पर तुम्हें लिख नहीं पाऊं मैं उसका नाम, हाय राम। जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। ये गाना, ये गाने की ट्यून और इसका थीम आपने star plus में देखा होगा। आप लोग तो बहुत ही बढ़िया वाला फीडबैक देते हो सीरियल्स को लेके कि आपको कौन से पसंद है, क्यों पसंद है, और मुझे भी कहते हो कि आप भी अपनी फीडबैक दीजिए। और रिसेंटली मैंने star plus देखना भी शुरू कर दिया। आपके साथ एक राज की बात शेयर करना चाहती हूँ कि बहुत पहले मैंने star plus देखना बंद कर दिया था, उसका कारण भी आपको बताऊंगी और इसके साथ क्यों देखना शुरू किया उसका कारण भी बताऊंगी। और ये शो जिसका नाम है gum hain kisi ke pyar me, इसलिए मैंने ये गाना गाया virat और sai के बात इस वाले शो में। ये सारी बातें करेंगे, कल के एपिसोड की भी बातें करेंगे, अच्छी बुरी बातें करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। और उससे पहले वही गुजारिश जो मैं हमेशा करती हूँ, चैनल को Subscribe कीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलने शुरू हो जाएं। Thank you so much. तो दोस्तों मैंने चैनल या जो star plus के शोज से देखने क्यों बंद कर दिए, क्योंकि पहले जो शोज चलते थे उसमें मेन लीड जो प्रोटैगनिस्ट होती है, हीरोइन होती है, वो हमेशा से रोती रहती है, चैलेंजेस सहन करती है, हर्डल्स पार करती है, मगर कभी प्रोटेस्ट नहीं करती है और उनके लिए कोई और प्रोटेस्ट करता है। और ये सब चीज़ें देख देख के मैं बहुत बोर हो गई थी। वही चीज़ें चल रही थी, वही चीज़ें चल रही थी, कहानियाँ अलग मगर बातें वही हो रही थी। मगर जैसे ही मुझे आप लोगों ने, आपकी तारीफ़ करनी पड़ेगी आपकी चॉइस की, आप लोगों ने पहले मुझे अनुपमा सीरियल देखने के लिए कहा, मैंने देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा। एक फीमेल का जो अनपढ़ है उसका चेंज ओवर दिखाया गया, वो अच्छा लगा, उसका मैं अब रिव्यू कर रही हूँ। और फिर मुझे आप लोगों ने कहा कि gum hain kisi ke pyar me सीरियल भी देखिए, तो वो भी मैंने देखा, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। इसमें मेन प्रोटैगनिस्ट जो है sai, वो जिस तरह से अपनी बातें कहती है, डायलॉग बोलती है, जवाब देती है मुंह पे जो नेगेटिव फोर्सेस है उनको, उसमें मज़ा आ जाता है। तो थोड़ी सी ऐसी बातें भी हैं जो टेक्निकली हम सोच सकते हैं कि गलत जाती हैं, जो हमें लगता है कि आ, नहीं होनी चाहिए, क्योंकि एक इतना बड़ा मंच है star plus का चैनल है, उसमें ये चीज़ें अवॉइड नहीं होनी चाहिए। मगर अभी हम कर सकते हैं क्योंकि कोरोना काल चल रहा है, एक तो शूटिंग हो नहीं रही है, अब जो हो रही है उसमें थोड़ी बहुत मिस्टेक तो हो ही सकती है। जैसे कि कल का एपिसोड था, कल के एपिसोड की बात करते हैं। जैसे virat को गोली लगी, virat एक ऑपरेशन पे थे जिसमें उनके सीने में गोली लग जाती है। और जब ये हम ओरिजिनल लाइफ में भी देखते हैं और हम सीरियल लाइफ में भी देखते हैं कि जब कनेक्शन होता है किसी दो हार्ट्स के बीच में, तो जब एक को समस्या होती है तो दूसरे की दिल में खलबली होती ही होती है, खून में कुछ ना कुछ उबाल होता है, यानी कि उनको पता चल जाता है कि मेरे बेटर हाफ के साथ कुछ गलत हो रहा है। वैसे ही sai को भी फील हुआ, उसने फ़ोन करके पता किया, उसको पता चला वहाँ पे कि गोली लगी है विराट सर को। तो ये सुन के उसकी जो सिट्टी पिट्टी गुम होगी। यहाँ पे जो मेन फ्लॉ जो मैं यहाँ पे रखती हूँ, बताती हूँ आपको कि जो पुलिस वाला सही को इन्फॉर्म कर रहा था विराट के फ़ोन से कि उनकी वाइफ से बात कर रहा था और बात करते करते जब हॉस्पिटल की बात आई तो फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई। तो यहाँ पे इट इज़ वेरी ईजी, इतना बड़ा हॉस्पिटल है, वहाँ पे आप चार्जिंग लगा के फिर से उसी नंबर पे बात कर सकते हैं, मगर ऐसा नहीं किया क्योंकि कहानी को ट्विस्ट देना था कि सही के जो विराट के, सही के ससुराल और विराट के जो घर के लोग हैं उनको इन्फॉर्म करना था। तो अगर इस चीज़ को आपको करना था तो बहुत सारे वे आउट आप करके लेके आ सकते थे। फ़ोन गिर गया या फ़ोन टूट गया या किसी ने आके कह दिया, किसी और बंदे ने आके कि उनके घर वालों को तो इन्फॉर्म कर दो, तो ये बात होगी कि चलो वो नंबर नहीं लग रहा तो दूसरे नंबर पे बात कर लो, या सही के नंबर का नेटवर्क चला गया, कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती थी, मगर वो नहीं की। सीधा बैटरी खत्म हुई और खत्म होगी बात, वहीं पे खत्म कर दी। हवलदार या पुलिस वाला जो भी था उसने दोबारा ट्राई ही नहीं किया। एक तो ये चीज़ होगी। उसके बाद जो हॉस्पिटल में ड्रामा हो रहा था, सब लोग थे, सब फैमिली मेंबर और सब जो है एक दूसरे से बातें कर रहे हैं और सही को लेके बातें हो रही हैं कि सही को नहीं इन्फॉर्म करना, उसको बता, उसको पता कैसे नहीं चला, पूरी दुनिया को पता चल गया है, उसके खिलाफ बातें हो रही हैं और एक जो है उनको बोल रही है कि सही को बुलाओ, तो ऐसे सब माहौल उन्होंने क्रिएट किया हुआ था। बट मज़ा तब आया जब आ, सही की एंट्री होती है और सही की एंट्री होती है बाकी घर वालों के जाने के बाद। तो जो यहाँ पे भी एक जो लॉजिक के साथ जो खिलवाड़ करते हैं वहाँ पे मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। एक डायलॉग या कोई सीन आप क्रिएट करने के लिए आप एक जो है डायलॉग बुलवा देते हो जो एक्चुअली रियलिटी में ऐसा होता नहीं है। मैंने तो कभी नहीं देखा, बड़े से बड़े हॉस्पिटल्स में भी देखा है, वहाँ पे भी होता है कि रात को एक बंदा जो है रह सकता है या दो, मैक्सिमम दो, अगर आपकी सिफारिश चलती है तो। तो यहाँ पे एक अलग ही चीज़ लेके आए कि आके नर्स बोल, दो तीन बार आके बोलते हैं कि यहाँ पे जी तीन ही लोग रह सकते हैं, यहाँ पे हॉस्पिटल में मरीज़ के साथ तीन ही लोग रह सकते हैं, जबकि मरीज़ को 10-12 घंटे बाद होश आना है और मरीज़ के साथ तो कोई रह ही नहीं सकता अंदर, क्योंकि आईसीयू इमरजेंसी वार्ड में है, उसका इतना बड़ा ऑपरेशन हुआ है, हार्ट से गोली, दिल से गोली या जो भी सीने से गोली निकाली गई है, तो वहाँ पे उनके साथ कोई रह नहीं सकता है। तो बाहर तीन लोग बैठे क्या करेंगे? या तो कोई सस्ता हॉस्पिटल हो जहाँ पे चीज़ें प्रोवाइड ना की जा सके, तो हम समझ सकते हैं कि लोगों को भाग दौड़ करनी पड़ सकती है बाहर बैठ के। और जब ऑपरेशन भी सक्सेसफुल हो गया है, अब मरीज को सिर्फ होश आने का ही वेट करना है, तो फिर तीन लोगों की वहाँ पे क्या ज़रूरत है? समझ सकते हैं कोविड काल है, इसमें आपको ये चीज़ें जो है करनी पड़ेंगी। बट यहाँ आप ये डायलॉग बोल के मिसगाइड मत कीजिए लोगों को। यहाँ पे आप ये चीज़ बोल के आप कह सकते हो या कुछ भी मत कहो, है ना। वो लोग आपस में ही डिस्कस कर रहे हैं कि हम तीन लोग रुक जाते हैं, आप लोग जाइए और बाकी सब लोग रेस्ट कीजिए, है ना। तो उसके बाद क्योंकि ड्रामा क्रिएट करना था सही के आने के बाद कि मैं वाइफ हूँ, मैं रुकूंगी और मैं उसकी भाभी हूँ, मैं रुकूंगी, इसके लिए आपने ये सब तामझाम किया। तो ये तामझाम के और भी आप सॉल्यूशंस निकाल सकते हैं कि एक ही इंसान रुक सकता है, दो लोग हॉस्पिटल के बाहर या कुछ ऐसा कर सकते हैं, बट आपने ऐसा नहीं किया, आपने दो तीन बार रिपीट करवा दिया। और उस हॉस्पिटल का नाम तो मैं ज़रूर जानना चाहूँगी जहाँ पे तीन लोग रहना एलो है, है ना। तो खैर, तो ये ड्रामा बिल्ड हुआ सही के आने के बाद। मैंने क्यों कहा पहले कि मुझे अच्छा लगना शुरू हो गया, क्योंकि यहाँ पे जब सही की एंट्री हुई, एक तो आ, मुझे जो कमेंट्स आए थे, पहले नवीन जी ने भी इसको लेके वीडियो डाला था, तो सही को लेके थोड़े कमेंट आए थे, लोगों को वो एक्ट्रेस इतनी अच्छी नहीं लगी, बट मुझे अच्छी लगी। मैं आपको बताऊँ उसका कारण क्या है, मुझे ओरिजिनल लगी। ज़रूरी नहीं है कि आप हाई फाई लगो, ज़रूरी नहीं है आप आ, मतलब बड़ी बड़ी जो आंखें निकाल निकाल के डायलॉग बोलो, है ना, ज़रूरी नहीं है। आम लाइफ में ऐसी लड़कियां होती हैं, ऐसी लड़कियों को भी प्रॉब्लम होती है, ऐसी लड़कियों के भी रिलेशन ख़राब होते हैं। तो जो इन्होंने काम किया है आयशा सिंह, ये ज़्यादा काम नहीं किया इन्होंने इंडस्ट्री में। पहले तो मुझे ये लग रहा था कि इनको हिंदी बोलने में प्रॉब्लम है, तो वो थोड़ी लगी मुझे है। ये महाराष्ट्रियन लड़की, मुंबई में इनकी आ, हुई है, पैदाइश हुई है, आयशा सिंह इनका नाम है, और इन्होंने ज़्यादा काम नहीं किया, ये पहला उनका लीड करेक्टर है, है ना। तो ये लीड करेक्टर वो बाखूबी निभा रही है, डिफरेंट लग रही है बाकी सब प्रोटैगनिस्ट है जितने भी मैंने सीरियल अभी तक देखती हूँ या पहले मैंने देखे हैं, तो मुझे ये डिफरेंट लगी। एक्टिंग इनकी अच्छी है, इनफैक्ट ये एक्टिंग करती नज़र नहीं आती, ये ओरिजिनल लग रही है, ये सबसे बड़ी इनकी जो है खूबसूरती है। तो जब ये डायलॉग बोलती हैं और पाखी को मुंह तोड़ जवाब देती हैं तो वो मुझे बहुत मज़ेदार लगा। ऐसी प्रोटैगनिस्ट चाहिए जो उसी टाइम अपना जो है सेट कर दे कार्यक्रम और मुंह तोड़ जवाब दे दे, चाहे वो कैसा भी लगे, है ना। बट ऐसी प्रोटैगनिस्ट को जो अपने सही रास्ते चलते चलते, और नाम भी सही है, चलते चलते और सही जवाब देते देते अपनी डगर को ना छोड़े, उस रास्ते को, उस ट्रुथ को ना छोड़े जो उसका अपना है, है ना। तो ये सही का करेक्टर, उसकी एक्टिंग मुझे अच्छी लगी। अब यहाँ पे मैं बात करना चाहूँगी एक ऐसे करेक्टर की जिसमें मुझे हंसी आई, वो थे मोहित। मोहित जो सई के वेलविशर है और सई को वेनी बोलते हैं, भाभी बोलते हैं और रिस्पेक्ट करते हैं, वही उसको इन्फॉर्म करते हैं कि विराट जो हैं उनको मिशन पे जाने वाले हैं, जिसको लेके सब हैरान होते हैं, जो विराट के पापा हैं वो भी हैरान होते हैं। तो ये सब चीज़ें होती हैं। अब मोहित जो है वो ऐसे क्यों लगे मुझे कि जैसे एक गाड़ी जब चलती है जो रोड पे तो सिग्नल आता है तो बहुत ही ओबीडियंट ड्राइवर होते हैं, जो बहुत ही ओबीडियंट, जो येलो लाइट दूर से ही देख के और जेब्रा क्रॉसिंग से पहले ही गाड़ी को एकदम से रोक देते हैं। वैसा ही कुछ कुछ मुझे मोहित का करेक्टर लगा। जैसे ही मोहित बोलता है कि आइए आपको मैं लेके चलता हूँ, मोहित रुक जाओ, मोहित वहीं पे वहीं पे रुक गया। मैं ये करता हूँ, मोहित मोहित वहीं पे रुक गया। तो ये थोड़ा सा मुझे अटपटा लगा, पता नहीं आपको लगा कि नहीं लगा, मुझे ज़रूर लगा। तो ये कल का एपिसोड था। कल के एपिसोड में अगर मैं कहूँ कि ये जो सही है वो बहुत सही थी और बहुत सही थी, ये कहना गलत नहीं होगा। बहुत अच्छे से उन्होंने अपना रोल प्ले किया है। और अब देखना ये होगा, क्योंकि जैसे ही हम देख रहे हैं कि विराट को 10-12 घंटे के बाद होश आने वाला है, तो विराट क्या कहता है, क्योंकि अभी जो हम कमिंग अप देख रहे हैं उसमें तो यही लग रहा है कि विराट यही कहेगा कि सही अब यहीं पे मेरे साथ रुकेगी थोड़ी देर, फिर बाद में देखते हैं, या कुछ ऐसा कुछ भी पॉजिटिव स्टेटमेंट देगा। अब देखते हैं क्या कहता है, क्योंकि pakhi को तो सई का वहां पे रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। उसकी कोशिश है कि सई किसी भी तरीके से virat की लाइफ से दूर हो जाए, जो नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि सीरियल का नाम क्या है, gum hain kisi ke pyar me. जी हाँ दोस्तों, कैसा लगा आपको ये फीडबैक ज़रूर comment करके बताइएगा और देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.